बालों की झड़ने की समस्या से हर कोई तीसरा बंदा परेशान है। अगर आपको भी है बालों के झड़ने की समस्या तो ट्रस्ट मी आज मैं एक ऐसी कारगर रेमेडी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो आपके झड़ते हुए बालों को एकदम से रोक करके आपकी hair growth को भी बढ़ाती है। अगर आप भी चाहते हो काले घने लंबे बाल तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि बहुत बेनिफिशियल है ये। और जितने भी इसमें इंग्रेडिएंट यूज़ होने वाले हैं सब के सब आपके घर में ही मौजूद हैं। आपको इधर उधर से कुछ भी इकट्ठा करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। इन केस इक्का दुक्का चीज़ें अगर आपके एरिया में ना अवेलेबल हों तो उन्हें आप स्किप भी कर सकते हैं। नेचुरल इंग्रेडिएंट्स आपके बालों को कभी भी नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, फ़ायदे बहुत ज़्यादा होते हैं। तो सारी जानकारी वीडियो के अंदर मैं आपको शेयर करने वाली हूँ। इससे पहले एक छोटी सी जानकारी आपके साथ शेयर करनी थी।
अगर आप भी अपने बालों को स्ट्रॉन्ग, हेल्दी, सिल्की, शाइनी बनाने के लिए कोई नेचुरल उपाय सोच रहे हो तो एप्पल से बढ़कर और कोई चीज़ हो नहीं सकती। और एप्पल की गुडनेस अपने बालों में लाने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ वाओ स्किन साइंस का ये एप्पल साइडर Vinegar Shampoo. ये जो आपका शैम्पू है ये hundred percent pure natural raw apple cider vinegar, almond oil, argan oil से तैयार किया गया है। विटामिन ई से भरपूर आपका ये जो आर्गन ऑयल, आलमंड ऑयल होता है, साथ ही एप्पल साइडर विनेगर एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर, बहुत सारे विटामिन्स, मिनरल्स काफ़ी हाई क्वांटिटी में होने की वजह से आपकी बहुत सारी हेयर प्रॉब्लम का एकमात्र सॉल्यूशन होते हैं। किस तरह से आपको ये शैम्पू यूज़ करना है तो साइड में आप देखोगे कि इस तरह से आपको इसे यूज़ में लाना है। पहले अपने बालों को थोड़ा सा वेट कर लीजिए और उसके बाद जितनी क्वांटिटी में आपको चाहिए उतना रिक्वायर्ड क्वांटिटी में आप शैम्पू लोगे। आप अच्छी तरह से अपने बालों में इसे अप्लाई कीजिए और थोड़ी सी देर के लिए मसाज कीजिए ताकि कोई भी डर्ट, धूल मिट्टी जो भी आपके बालों में गंदगी है वो सारी की सारी क्लीन हो जाए। अच्छी तरह से अपने बालों को वॉश कर लीजिए। वाव के product, no parabens, no sulphate, no mineral oil, तो ये आपको आपके बालों को बिल्कुल भी डैमेज नहीं करते हैं। आप इन्हें बेझिझक अपने हेयर केयर रूटीन में शामिल कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं, जब भी आप शैम्पू यूज़ करते हैं तो आपको कंडीशनर भी ज़रूर यूज़ करना चाहिए। तो अगेन यहाँ पर वाओ स्किन साइंस का ही वी वाओ नेचुरली, तो वाओ स्किन साइंस का ही ये हेयर कंडीशनर है। जैसा कि अभी आप देख रहे हो इसके ऊपर, तो ये जो हेयर कंडीशनर है enriched with cold pressed virgin coconut oil, avocado oil plus vitamin E. तो ये आपकी, अगर आपके हेयर बहुत ज़्यादा डैमेज रहते हैं तो उसको रिपेयर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। साथ ही साथ अगर आपको डेंड्रफ की समस्या होती है तो उसके लिए बेस्ट है।
आप इसे देखिए यूज़ कैसे करना है। जब आपने शैम्पू कर लिया है अच्छी तरह से तो आपको अपने वेट हेयर पे ही जितनी क्वांटिटी में आपकी लेंथ है उसके अकॉर्डिंग आप लीजिए और अच्छी तरह से अपनी लेंथ में इसे अप्लाई कीजिए। पाँच से सात मिनट तक इसी तरह से इसे अपने बालों में लगा रहने दीजिए और उसके बाद फिर अच्छी तरह से अपने बालों को वॉश कर लीजिए। ध्यान रहे कि आपके बालों में बिल्कुल भी कंडीशनर नहीं रहना चाहिए। तो ये आपके बालों को डैमेज होने से बचाता है, साथ ही साथ रिपेयर करता है, सॉफ्ट बनाता है, सिल्की शाइनी बनाता है। तो इस तरह से आप इसे यूज़ में ला सकते हैं। जो भी प्रोडक्ट मैंने अभी आपको शैम्पू कंडीशनर दिखाए हैं तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप इन्हें इजीली चेकआउट कर सकते हैं। बाकी आप वाओ स्किन साइंस की जो ऐप है वहाँ पर भी जा कर के प्रोडक्ट्स को देख।
अभी बढ़ते हैं रेमेडी की तरफ, किस तरह से आपको प्रिपेयर करनी है। तो देखिए, जैसा आपने पीछे वीडियो में देखा, अमरूद की ये तीन चार पत्तियाँ, साथ ही कड़ी पत्ता की पत्तियाँ मैंने यहाँ पे किचन गार्डन से लेके आई थी। ये है तेज़ पत्ता, जिसे हम एक मसाले की तरह यूज़ में लाते हैं। घर घर में मतलब मोस्टली होता ही है, खाने में हम इसे इस्तेमाल करते हैं। खाने के स्वाद को दुगनी तेज़ी से ये बढ़ा देता है। उसी तरह से hair growth के लिए भी इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। इसके अलावा प्याज के बारे में भी आपने सुन ही रखा होगा कि सल्फ़र हाई क्वांटिटी में प्याज में पाया जाता है, जिसकी वजह से ये आपके hair growth के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर रेगुलरली आप प्याज का रस अपने बालों में अप्लाई करते हैं तो आपको बालों के झड़ने की समस्या भी नहीं होती है, साथ ही साथ आपके बाल दुगनी तिगनी तेज़ी से बढ़ते हैं। अभी देखिए, जैसा आपने वीडियो में देखा, सारी चीज़ों को अच्छी तरह से वॉश कर लिया ताकि कोई भी धूल मिट्टी इसमें ना हो। प्याज का एक छोटा सा टुकड़ा मैंने लिया है, उसको भी छोटे छोटे पीसेस में कट करके एक ही प्लेट में हमने सब कुछ रख दिया, क्योंकि हम इसे एक मिक्सर जार में अब ब्लेंड करने वाले हैं, एक स्मूथ जैसा इसका पेस्ट तैयार करने वाले हैं। तो इकट्ठा ही मैंने सारी चीज़ों को प्रिपेयर कर लिया। तो यहाँ पर जैसा भी आपने देखा, जो ये अमरूद की पत्तियाँ थी वो मैंने ऐड की हैं, साथ ही तेज़ पत्ता की जो पत्ता है, मतलब मैं कट करके ऐड कर रही हूँ। बाकी अगर आप चाहें तो इसको एज it is भी डाल देंगे तब भी ये पिस जाती हैं, लेकिन ऐसे मतलब थोड़ा जल्दी हो जाता है काम। तो प्याज के टुकड़े भी हमने इसी के अंदर ये ऐड कर लिए, सारी चीज़ों को मैंने इकट्ठा ही कर लिया है यहीं पे, और थोड़ा सा इसमें डाल दिया है पानी ताकि ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से पिस जाएँ। मिक्सर जार में हमने इसे अच्छी तरह से पीस लिया, जैसा भी आप देख रहे हैं। सारी चीज़ों का अच्छी तरह से एक ब्लेंड तैयार हो गया है। अब हम इसका जो है जूस जो है बस उसी को निकालेंगे, वही हमारे काम का होगा, और बाकी जो पत्तियों का पल्प बच जाएगा उसे हम साइड में कर लेंगे। आप चाहें तो इसे एज it is भी यूज़ में ला सकते हैं, लेकिन फिर ये सारे जो पल्प जैसा है ना वो बीच में आपके बालों में फंस जाएगा। बहुत सारा पानी जब आप अपने बालों को वॉश करोगे तब यूज़ होगा, तो इसलिए बेटर होता है कि आप इसे छान लें। ये देखिए, इस तरह से मैंने ये नेट वाला जो दुपट्टा होता है ना वो यहाँ पे इस्तेमाल में लाया है। बाकी आप चाहें तो कॉटन क्लोथ भी यूज़ में ला सकते हैं। बस इस तरीके से ये देखिए सारा जो इसका जूस है, जो रस है, वो हम अच्छी तरह से निचोड़ देंगे, क्योंकि सारे के सारे जो पोषक तत्व हैं, जो गुण हैं, वो इसी रस में आ गए हैं। और ये देखिए जी, इस तरह से आपका ये जो पल्प है बिल्कुल आपका अलग हो गया है। और आप देखेंगे तो ये थोड़ा ड्राई जैसा ही है, अब मतलब इसमें कोई रस नहीं बचा है।
तो सारे गुण हमारे इसी रस में आ गए हैं। तो ये हमारे बालों के लिए एक बहुत ही दवाई बोल सकते हो आप, कार कारगर दवाई बन के रेडी हो चुकी है। अभी देखिए इसमें अगर इक्का दुक्का चीज़ें आप और ऐड कर लेते हो तो आप, मैं बोल रही हूँ सोने पे सुहागा हो जाएगा। तो देखिए ये जो कैप्सूल हैं विटामिन ई के हैं, स्पेशली फॉर हेयर और फेस, मतलब आपकी स्किन के लिए, आपके बालों की ग्रोथ के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट हैं। ब्यूटी विटामिन के नाम से ही विटामिन ई जानी जाती है। तो यहाँ से दो कैप्सूल मैं यूज़ कर रही हूँ। जो भी इसके अंदर ऑयल रहता है उसे हम अच्छी तरह से इस तरह से निकाल करके इस रेमेडी में यूज़ करेंगे। तो इस तरह से दो कैप्सूल मैंने यहाँ पे यूज़ में लाए हैं। और इसके बाद देखिए ऑयल जो है ना हमारी hair growth के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। बिना ऑयल के अगर आप ऑयल नहीं लगाओगे अपने बालों में तो आपके स्कैल्प रूखे सूखे ड्राई होते जाते हैं और बालों की ग्रोथ नहीं होती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिया है कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल थोड़ा सा कंसिस्टेंसी में थिक होता है, अगर आप इसे प्योर लगाना चाहें अपने बालों में तो आप नहीं लगा सकते हैं, मतलब ये थिक होता है। आपको किसी न किसी ऑयल के साथ मिक्स करके या फिर रेमेडी के साथ मिक्स करके इसे यूज़ में लाना चाहिए। और कैस्टर ऑयल हमारे बालों की ग्रोथ के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको पता चलेगा कि कैस्टर ऑयल के बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। इसके अलावा एक और ऑयल, ऑलिव ऑयल, जो कि अगेन हमारे बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर आप उसे यूज़ कर सकते हैं तो और भी बेटर है अगर आपके पास है, और नहीं है तो आप जो भी आप रेगुलरली अपने बालों में चंपी करने के लिए ऑयल इस्तेमाल में लाते हैं वो भी यहाँ पे इस्तेमाल में ला सकते हैं। सर्दियों का मौसम आने वाला है तो सरसों का ऑयल भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये भी आपके स्कैल्प में ब्लड फ्लो को इंक्रीज़ करता है और आपके बालों की ग्रोथ को दुगनी तेज़ी से बढ़ा देता है। तो जो भी ऑयल आपके पास इजीली अवेलेबल है, आप कोकोनट ऑयल भी इस्तेमाल में ला सकते हैं, वो भी हमारे बालों की ग्रोथ के लिए विटामिन ई से भरपूर होता है, बहुत अच्छा होता है। तो जैसे भी है वो आप मिलाइए, अच्छी तरह से इसे मिक्स कीजिए। बस ये आपका जो ये पैक है या फिर रेमेडी है, hair growth remedy बन के रेडी हो चुकी है। बस इसके बाद आप अपने बालों को कर लीजिए अच्छी तरह से कॉम, ताकि जब आप अप्लाई करें इस रेमेडी को अपने बालों में तो आपके बाल जो हैं उलझे ना। तो ये रही हमारी रेमेडी, और आप चाहें तो स्प्रे बॉटल में डाल करके भी इस्तेमाल में ला सकते हैं। बाकी मैं यहाँ पे कॉटन की हेल्प से इसे अपने बालों में इस्तेमाल कर रही हूँ और बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपके सामने होंगे। बालों को धोने से लगभग एक घंटा पहले इसे ज़रूर अप्लाई करें। हफ्ते में तीन बार अच्छे रिजल्ट के लिए इसे अप्लाई करें। तो बस आज के वीडियो को करें यहीं पे एंड।